Hello Embibers, Embibing is always better than learning guys, so keep embibing. आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं embibe पर। और आज की जो हमारी क्लास होगी दोस्तों, वो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी CDS की। CDS के previous year questions हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं, तो आज उसी क्रम में हम अगली क्लास करने जा रहे हैं दोस्तों। ठीक है, तो आप लोग जल्दी जल्दी से इसको session को शेयर कर दीजिए अपने मित्रों को फटाफट से। और पहला क्वेश्चन आपके सामने स्ट्रेट आ चुका है, ट्राई कीजिए और बता दीजिए आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का। CDS के जो PYQs हैं दोस्तों, इनको करने से आप लोगों को सबसे बड़ा बेनिफिट ये मिलता है कि आप लोगों को पेपर की पूरी जानकारी हो जाती है कि पेपर किस तरह से पूछा जा रहा है। हर बार इसी तरह का पेपर आपसे पूछा जाता है दोस्तों, क्योंकि पेपर्स जो आ रहे हैं वो प्रीवियस ईयर के आसपास आते हैं सारे पेपर। तो आप पिछले पाँच दस साल के पेपर अगर निकाल कर देख लेंगे तो आप लोगों की बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी और साथ में उनके ट्रिक्स आपको पता लग जाती है। तो जो पहला क्वेश्चन है वो आपके सामने है, कितने लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं? सेवन की पावर थर्टी थ्री ये आपको बोला गया है, इसकी यूनिट डिजिट क्या होगी यहां पर आपको ये बताना है। तो ध्यान से देखिएगा, सेवन की पावर थर्टी थ्री यहां पर दी हुई है, इसकी यूनिट डिजिट आपको निकालनी है, इकाई की संख्या निकालनी है। इकाई की संख्या निकालने के लिए हमारा तरीका क्या होता है कि हम जो घात होती है, जो पावर होती है, उसको चार से डिवाइड कर देते हैं। तैंतीस बटा चार जब करोगे, चार आठ बत्तीस, और शेष कितना बचेगा आपका, रिमाइंडर कितना बचेगा, एक बचेगा दोस्तों। ठीक है, इसका मतलब आठ बार पूरा पूरा भाग गया और एक बचा, तो इस एक को हम सात की पावर में लगा देंगे तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, सात। Seven is the right answer of this question. बस इतना सा काम हमको ऐसे क्वेश्चंस में करना पड़ता है। ठीक है, क्या सभी लोगों को पहला क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया है? कोई दिक्कत किसी को भी? एसपी क्रिएशंस बोल रहे हैं हिंदी में भी दिखाइए सर। एसपी अभी जो है हिंदी में नहीं दिखा पा रहा हूं मैं आपको, ठीक है, लेकिन धीरे धीरे हम कोशिश कर रहे हैं हिंदी में भी आपके क्वेश्चंस जो हैं हम लेकर आ पाएं। लेकिन मैं अभी आपको पूरी कोशिश करूंगा हिंदी में भी पूरा समझा दूं क्वेश्चन को। इंग्लिश में है तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको हिंदी में पूरा समझाऊंगा क्वेश्चन।
देखो अब ये जो क्वेश्चन आपके सामने है, n एक पॉजिटिव इंटीजर है such that n square plus forty eight is a perfect square. तो मैं हिंदी में आपको बता देता हूं, n यहां पर क्या है, धन पूर्णांक है। क्या है, धन पूर्णांक। N एक धन पूर्णांक है, positive integer, such that n square plus forty eight की जो वैल्यू है वो आनी चाहिए एक परफेक्ट स्क्वायर, पूर्ण वर्ग निकल कर आनी चाहिए, पूर्ण वर्ग। तो ऐसे n की कितनी वैल्यूज संभव हैं, what is the number of such n, n की ऐसी कितनी वैल्यूज पॉसिबल हैं, ये आप लोगों को यहाँ पर बताना है। और n जो है दोस्तों यहाँ पर n लेस देन फाइव है, तो धन पूर्णांक है, तो n की वैल्यू आप वन, टू, थ्री और फोर लगाकर देखेंगे, इसमें से कौन कौन सी पॉसिबल हैं ये आपको चेक करना है यहाँ पर। तो अगर मैं इसके अंदर n की वैल्यू वन पुट करूं तो वन स्क्वायर प्लस फोर्टी एट की वैल्यू आपकी फोर्टी नाइन आएगी, तो ये परफेक्ट स्क्वायर आ गया आपका, तो ये बिल्कुल सही है। अगर मैं इसमें n बराबर, यहाँ पर मैंने n बराबर वन पुट किया है, n बराबर दो अगर मैं पुट करके देखूं तो दो का स्क्वायर चार प्लस अड़तालीस बावन, ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। N बराबर तीन लगाकर देखूं तो यहाँ सत्तावन आएगा, वो भी नहीं है। N बराबर चार लगाकर देखूं तो सोलह प्लस अड़तालीस चौंसठ आएगा दोस्तों, ये भी एक परफेक्ट स्क्वायर है। तो इसका मतलब दो पूर्ण वर्ग हमको मिल गए, कौन कौन से, उनचास और चौसठ, ये दोनों हमको पूर्ण वर्ग मिल गए। इसका मतलब n की दो वैल्यूज पॉसिबल हैं, n बराबर एक और चार, इन दोनों वैल्यूज पर आपको परफेक्ट स्क्वायर मिल रहे हैं। तो आपका आंसर हो गया option B. Is it clear, बताइए। तो n की ऐसी दो वैल्यूज यहां पर पॉसिबल हैं। क्या सभी को आ गया है समझ में? तो आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा अगला क्वेश्चन आपका आपके सामने, ट्राई करिएगा और बताइएगा। मेरे पीछे आप लोगों को क्वेश्चन दिखाई देगा, मैं इसको समझा देता हूँ, हिंदी में भी बोल देता हूँ। यहाँ पर आपके पास तीन स्टेटमेंट्स हैं और यहाँ पर दो इंटीजर्स हैं, पी और क्यू। इंटीजर्स क्या होते हैं, पूर्णांक। पूर्णांक है पी और क्यू। अब पूर्णांक में आप नेगेटिव भी ले सकते हो, पॉजिटिव भी ले सकते हो, ठीक है, क्योंकि पूर्णांक तो कोई सा भी हो सकता है आपका, नेगेटिव पॉजिटिव। और दोनों वन से बड़े हैं दोनों पूर्णांक, और दोनों आपस में रिलेटिवली प्राइम है। रिलेटिवली प्राइम का मतलब क्या है, सह अभाज्य, को प्राइम।
मतलब जिनके बीच में जिनका एच सी एफ वन होगा, जिनका मैं से वन होगा, महत्तम समापवर्तक एक होगा, मतलब उनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं होना चाहिए। तो P और Q जो यहाँ पर P और Q का जो जोड़ा है वो आपस में सहअभाज्य है, ये क्वेश्चन में बोला गया है, ठीक है। और दोनों पूर्णांक हैं, दोनों क्या है, इंटीजर्स हैं। तो क्या पहला स्टेटमेंट सही हो सकता है? Both P and Q may be prime numbers, yes बिल्कुल। आप तीन पांच कुछ भी ले लो, ये दोनों सह अभाज्य भी हैं और दोनों प्राइम भी हैं, अभाज्य भी हैं। प्राइम का मतलब अभाज्य, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही बन रहा है। P और Q दोनों पूर्णांक जो हैं वो प्राइम हो सकते हैं, अभाज्य हो सकते हैं। कंपोजिट हो सकते हैं, हाँ बिल्कुल हो सकते हैं। आप एक कंपोजिट नंबर ले लो फोर, एक ले लो नाइन, दोनों आपस में को प्राइम है। को प्राइम का मतलब क्या होता है, सह अभाज्य। चार और नौ जो हैं आपस में क्या है, सह अभाज्य संख्याएं हैं। तो क्वेश्चन में साफ साफ बोला था कि दोनों सह अभाज्य होनी चाहिए। तो क्या वो सह अभाज्य के साथ साथ कंपोजिट हो सकती हैं? कंपोजिट क्या होती हैं, संयुक्त संख्याएं, संयुक्त जिनके दो से ज्यादा फैक्टर होते हैं, दो से ज्यादा गुणनखंड होते हैं, जिनमें दूसरी संख्याओं का भी भाग जाता है खुद के अलावा और एक के अलावा, वो कंपोजिट नंबर्स होते हैं। तो चार और नौ दोनों कंपोजिट भी हैं और सह अभाज्य भी हैं, तो ऐसा भी संभव है, दोनों पूर्णांक ऐसे भी हो सकते हैं। दोनों में से एक प्राइम हो और दूसरा कंपोजिट हो तो ये भी संभव है। एक तीन ले लिया, एक चार ले लिया, तो ये भी आपस एक प्राइम ले लिया, ठीक है, अभाज्य, और दूसरा कंपोजिट ले लिया सह संयुक्त संख्या। लेकिन तीन और चार लेने के बाद अभी भी ये दोनों आपस में क्या है, सह अभाज्य तो हैं, जो कि क्वेश्चन में बोला गया था कि दोनों सह अभाज्य होनी चाहिए। तो ये वाला स्टेटमेंट भी आपका क्या हो गया, सही हो गया दोस्तों। तीनों स्टेटमेंट आपके यहाँ पर सही हो गए। तो आपका आंसर यहाँ पर क्या आ गया, डी ऑप्शन आ गया। D is the right answer of this question. आपको मैं साथ में ये भी बता दूं कि अगर आप लोगों को CDS का बैच ज्वाइन करना है तो आप लोग Embibe App पर आइए और वहां पर आप लोगों को CDS का बैच मिलेगा, ठीक है, जो आठ मई से चल रहा है। बिल्कुल फ्री बैच है दोस्तों, एकदम फ्री कंप्लीट बैच आप लोगों को हम पढ़ा रहे हैं। आप लोग वहां पर आकर ज्वाइन कर सकते हैं। तीन बजे मेरी Maths की क्लास उसमें होती है और अदर फैकल्टीज का भी वहां पर आप लोग टाइमिंग देखकर और क्लास ले सकते हैं। कंप्लीट बैच आपको वहां पर मिलेगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन बिल्कुल आप लोगों के सामने आ चुका है, आप लोग जल्दी से ट्राई करके और आंसर बताएंगे।
क्या ये हमेशा जीरो होगा? नहीं, पहला गलत हो गया, क्योंकि इस ए में जो बोला है if A is not equal to B, तो ये जीरो के बराबर नहीं होगा, तो वो जीरो के बराबर नहीं होगा। ये कह रहा है दूसरे स्टेटमेंट में, दूसरे ऑप्शन में बोल रहा है कभी जीरो नहीं होगा, ये भी गलत है। अगर ए बराबर बी हो गया तो ये जीरो के बराबर हो जाएगा, इसलिए ये बात भी गलत है। सी वाला यहां पर सही आ जाएगा। अगर ए बराबर बी नहीं है तो ये हमेशा पॉजिटिव होगा। कब? जब ए और बी बराबर नहीं होंगे, ठीक है। जैसे ए को मैंने ले लिया दो, बी को ले लिया तीन, बराबर नहीं है ये। अब यहां पर आप जब लगाकर देखोगे दो माइनस तीन का स्क्वायर एक आएगा और तीन माइनस दो का स्क्वायर भी एक आएगा, तो पॉजिटिव नंबर आएगा। Under root two one point four one होता है, पॉजिटिव आएगा, इसलिए ये बिल्कुल सही कह रहा है। सी ऑप्शन आपका सही होगा, ठीक है। फोर्थ वाला तो आपका वैसे ही गलत हो जाएगा अगर सी होगा सही हो गया तो, क्योंकि ये कह रहा है पॉजिटिव अगर केवल ए बड़ा हो बी से तभी पॉजिटिव होगा, ऐसा नहीं है। यहां पर मैंने ए छोटा लिया है, बी बड़ा लिया है, फिर भी ये पॉजिटिव आया है, देख लो आप लोग, इसलिए डी ऑप्शन भी आपका यहाँ पर गलत हो गया। चार, तो सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर था आपका। आगे चला जाए फिर, ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। जल्दी जल्दी से आप लोग ट्राई करके बताएंगे इसका आंसर क्या होगा, कौन सा ऑप्शन यहाँ पर आपका इरेशनल नंबर होगा। तो देखो बाकी को तो आपको चेक करने की जरूरत ही नहीं है। अगर आप यहाँ पर देखते हो तो ये डी ऑप्शन देखते ही पता लग रहा है, क्योंकि इसमें कोई भी पैटर्न नहीं बन रहा है। इरेशनल नंबर कौन सा होता है? जिसमें कोई पैटर्न नहीं बनता है। रैशनल नंबर में क्या होता है? रैशनल नंबर में रैशनल नंबर अगर नॉन टर्मिनेटिंग है, मतलब कभी समाप्त नहीं हो रहा है, तो उसमें एक पैटर्न जरूर रिपीट होगा। जैसे सी ऑप्शन आपका रैशनल नंबर है, ये आपका रैशनल है क्योंकि इसमें रिपीटिशन हो रहा है, point four five four five four five, point one two one one two one one two one, ऐसे कुछ रिपीट होगा। लेकिन डी ऑप्शन जो है आपका इरेशनल है क्योंकि यहां पर कोई पैटर्न बन नहीं रहा है। जैसे point one two one one, फिर two two one one one, फिर two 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 one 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 one, ठीक है। तो मतलब सेम जो डिजिट्स हैं वो रिपीट नहीं हो रही है, सेम डिजिट्स रिपीट होनी चाहिए। इसलिए आप देखते ही यहां पर बता सकते थे कि डी ऑप्शन में कोई भी ऐसी डिजिट्स नहीं है जो समान अंतराल पर बार बार रिपीट हो रही है, समान अंतराल पर बार बार रिपीट नहीं हो रही है। कभी टू टू आ जाता है, कभी टू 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 आ जाता है, कभी one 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 हो जाता है, टू टू आ रहा है तो फिर two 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 ऐसे ही चलना चाहिए। अगर वन टू आ रहा है तो one two one two one two इस तरह से चलना चाहिए। बात समझ में आई? तो आप देखते ही आंसर दे सकते थे कि डी ऑप्शन यहाँ पर इरेशनल नंबर होगा। ये वाला आपका जो है, आप इसको करके देखोगे तो ये भी आपका इसका अंडर रूट निकल कर आ जाएगा दोस्तों, इसका अंडर रूट पूरा पूरा निकल कर आ जाएगा। और ये आपका रैशनल है ही, क्योंकि ये पी बाई क्यू की फॉर्म में है, तो ये तो आपका पूरा रैशनल है ही, ये भी आपका पूरा रैशनल है, ये भी आपका पूरा रैशनल नंबर बनकर आएगा। इनको तो चेक करने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि डी ऑप्शन देखते ही पता लग रहा है कि इसमें कोई पैटर्न नहीं बन रहा है। नॉन टर्मिनेटिंग नॉट रिपीटिंग, ऐसा नंबर जो होता है वो इरेशनल ही होता है। अगला ये रहा आपके सामने, आप लोग जल्दी जल्दी से ट्राई करके मुझे आंसर देंगे। थ्री की पावर 521 को अगर डिवाइड किया जाए एट से तो रिमाइंडर क्या होगा? तो थ्री की पावर 521 इसको एट से डिवाइड करके रिमाइंडर आपको बताना है। आप लोगों से आंसर चाहूंगा, पहले आप लोगों को टाइम दूंगा मैं पूरा एक मिनट का, एक मिनट का टाइम लो और जल्दी से इसका आंसर दे दो। देखता हूं कोई आप लोगों में से इसका आंसर दे पाता है क्या। आठ से डिवाइड करने पर रिमाइंडर क्या होगा? एनी वन ऑफ यू, कोई भी आंसर दे सकते हैं आप लोगों में से? तो शेषफल क्या आएगा? देखो दोस्तों, इसका रूल मैंने आपको बता रखा है कि ऊपर वाली संख्या को आप नीचे वाला जो भाजक है उसके पास में बनाने की कोशिश किया करो। तो मैं इसको ऐसा लिख देता हूं थ्री की पावर टू, क्योंकि थ्री की पावर टू नाइन होता है और वो एट के पास में होता है। 521 में से दो पावर मैंने अंदर ले ली, तो दो से 521 को डिवाइड करना पड़ेगा। तो बाहर ब्रैकेट के बाहर जो पावर लगेगी, दो दूनी चार, दो छक्की बारह, दो सौ साठ पावर लगेगी और एक पावर अलग से बच जाएगी, उसको हम अलग से लिख देंगे थ्री की पावर वन। तो थ्री की पावर थ्री की एक पावर अलग से बच गई, उसको अलग से लिख दिया। अब ये टोटल 521 ही हो रही है टोटल पावर, 260 गुणा दो पाँच सौ बीस प्लस एक पाँच सौ इक्कीस बटा में आठ। अब इसका शेषफल निकालना है, ये आपका हो गया नौ, तीन की पावर दो कितना हो गया नौ, नौ की पावर 260 है, तीन की पावर एक है बटा आठ। इसका शेषफल आपको चाहिए। रिमाइंडर थ्योरम हमारी ये कहती है कि रिमाइंडर निकालने के लिए ऊपर वाली संख्याओं को अलग अलग आप डिवाइड करके और अलग अलग रिमाइंडर निकाल लो, और जो भी रिमाइंडर आ रहे हैं, जो भी शेषफल आ रहे हैं, उनको उन नंबर्स की जगह पुट कर दो, आपका फाइनल रिमाइंडर आ जाएगा। तो आप आठ से अलग अलग नौ को और तीन को डिवाइड करोगे और रिमाइंडर को इनकी जगह पुट कर दोगे।
तो जब आप, आपने आठ से नौ को डिवाइड किया तो केवल एक बचेगा, एक रिमाइंडर बचेगा, तो आप नौ की जगह एक पुट कर दोगे। तीन को डिवाइड करोगे तो ये डिवाइड नहीं होगा, तीन ही रिमाइंडर रह जाएगा बटा में आठ। तो आपका फाइनल जो रिमाइंडर है ऊपर वो वन इंटू थ्री कितना हो गया, थ्री। अब थ्री आठ से डिवाइड होता नहीं है, इसलिए आपका रिमाइंडर थ्री ही रह जाएगा। तो जब ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि जब ऊपर वाला नंबर नीचे वाले से डिवाइड नहीं हो रहा है तो वही रिमाइंडर होता है। तो आपका आंसर यहाँ पर क्या हो जाता है, बी ऑप्शन हो जाता है। इज इट क्लियर? एक बार थम्स अप जरूर कर दें, बता दें कि यस सर क्लियर है, ताकि मुझे भी तो पता लगे आपको समझ में आ रहा है। आ गया समझ में सबको? तो आगे चलें दोस्तों, अगर ये आपको क्लियर हो गया है तो आगे की तरफ हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, तो ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। ट्राई कीजिए जल्दी से और बताइए। कोई भी आंसर इस क्वेश्चन का आप लोगों में से? एक एस प्राइम नंबर जो है उसकी यूनिट डिजिट एक्स है, ठीक है, यूनिट प्लेस पर डिजिट है एक्स, तो ऐसी कितनी एक्स पॉसिबल हैं ये आपको बताना है। तो डिजिट एक्स की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, प्राइम नंबर है तो यूनिट डिजिट एक्स है यहाँ पर, ठीक है। तो प्राइम नंबर कब कब बन सकता है दोस्तों? आपका वन होगा एक्स की जगह पर तो भी प्राइम नंबर होता है, जैसे ग्यारह। यहाँ पर आप टू रखोगे तो भी प्राइम नंबर होता है, जैसे टू, टू अपने आप में खुद ही प्राइम नंबर है। आप यहाँ पर थ्री रखोगे तो भी प्राइम नंबर है, जैसे थ्री, थर्टीन, ये सब प्राइम नंबर्स हैं, ठीक है। आप यहाँ पर फाइव रखोगे यूनिट डिजिट की जगह तो भी प्राइम नंबर है, जैसे फाइव, फाइव के अलावा और कोई नहीं बनेगा अगर लास्ट में फाइव है तो। और सेवन रखोगे तो भी प्राइम नंबर बन जाएगा, जैसे सेवनटीन।
और नाइन रखोगे तो भी प्राइम नंबर बन जाएगा, जैसे नाइनटीन। इसका मतलब छह डिजिट पॉसिबल है, वन टू थ्री फाइव सेवन और नाइन। सिक्स डिजिट्स यहाँ पर पॉसिबल है x की जगह पर। तो x की जगह पर आप ये छह डिजिट में से कोई सी भी अगर आती है तो प्राइम नंबर हो सकता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन से पहले मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं कि अगर आपने Embibe ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि Embibe ऐप पर ना केवल आप लोगों को दोस्तों फैकल्टीज की सारी लाइव क्लासेस मिल जाती है, बल्कि लाइव क्लासेस के अलावा, और लाइव क्लासेस सारी फ्री है, वहां पर सारी बैचेस चल रहे हैं फ्री, उनके अलावा आपको सारी मार्केट की बुक्स मिल जाएंगी, ठीक है, लर्निंग वीडियोस सारे मिल जाएंगे, एआई टेक्नोलॉजी का यूज करके प्रैक्टिस टेस्ट सब कुछ अवेलेबल है। तो आप लोग इसका पूरा पूरा फायदा उठा सकते हो, ठीक है। और Telegram Channel को भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको टाइम पर पीडीएफ मिलता रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। <laughs> बॉन्ड साहब, thank you so much Bond साहब, क्या बात है। <laughs> Okay, thank you so much, thank you so much. PI Bond साहब जो हैं अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं, मोटिवेशनल, आपका धन्यवाद। चलिए अगले क्वेश्चन को आप लोगों में से देखता हूं कितने लोग यहां पर बता सकते हैं मुझे। ये जो क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, इस क्वेश्चन के अंदर यहां पर ये जो पॉलिनोमियल दिया हुआ है, leaves the same remainder when divided by x minus one और x plus one, what is the what are the values of a and b respectively, ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। A और b की वैल्यूज क्या होंगी। तो पॉलिनोमियल जो है यहाँ पर आपके सामने, welcome, स्वागत है आपका विवेक। पॉलिनोमियल जो यहाँ पर है वो है x square plus a x plus b, ठीक है। इसमें रिमाइंडर आपका जो है वो बराबर आता है जब आप इसको x minus one से या x plus one से डिवाइड कर देते हैं। तो इसको अगर आप x minus one से डिवाइड करते हैं दोस्तों, तो रिमाइंडर निकालने के लिए आपको x बराबर वन पुट करना पड़ता है। तो जैसे ही आप x बराबर वन पुट करते हैं तो a plus b plus one ये आपका रिमाइंडर आता है।
और जब आप इसको डिवाइड करते हैं दोस्तों किससे, x प्लस वन से, तो x प्लस वन से डिवाइड करने पर क्या रिमाइंडर आएगा वो निकालने के लिए आप इसको जीरो के बराबर पुट करेंगे और x बराबर यहाँ पर माइनस वन हो जाएगा। और जैसे ही आप x बराबर यहाँ पर माइनस वन पुट करेंगे तो ये आपका one minus a plus b बनकर आ जाएगा। तो b minus a plus one ये आपका रिमाइंडर हो जाएगा दोस्तों। ये दोनों आपके क्या हो जाएंगे, रिमाइंडर हो जाएंगे। और ये दोनों रिमाइंडर बराबर है, ऐसा क्वेश्चन में बोला गया है। तो a plus b plus one equal to b minus a plus one, ये दोनों बराबर है। B से b कैंसिल हो गया, टू ए इक्वल टू जीरो हो गया, क्योंकि वन से वन भी कैंसिल हो गया और a की वैल्यू जीरो आ गई दोस्तों। तो यहां पर हम साफ साफ कह सकते हैं कि a की वैल्यू तो जीरो होगी, लेकिन b तो कैंसिल हो गया, इसका मतलब b का कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, तो b कोई भी इंटीजर हो सकता है। B जो है वो कोई भी इंटीजर हो सकता है। तो zero and any integer, a और b की जो वैल्यूज आएंगी वो ये आएंगी। Is it clear to all of you? Zero and any integer, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अगला ये रहा आपके सामने, जल्दी जल्दी से ट्राई करिए, बताइए। बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, कॉन्सेप्ट अगर आपको आता है तो देखते ही आप इसका आंसर बता सकते हो। देखते ही करने का क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल देखा और आंसर किया, ऐसा क्वेश्चन है ये। अगर आपको ये रूल पता है कि एचसीएफ जो होता है वो एलसीएम का ही फैक्टर होता है, मतलब एचसीएफ से एलसीएम पूरा पूरा डिवाइड होता है, तो आप देख लो पहला ही ऑप्शन आपका 80 जो है वो 12 से डिवाइड नहीं होता है, 12 से ही डिविजिबल नहीं है, इसलिए ये एलसीएम नहीं हो सकता है। बाकी सारे के सारे नंबर 60 से 36 24 ये 12 से पूरे पूरे डिवाइड हो रहे हैं, तो ये आपके एलसीएम हो सकते हैं। बात समझ में आ गई? तो 12 से जो भी डिवाइड होगा वो एलसीएम हो सकता है, लेकिन जो डिवाइड नहीं होगा वो एलसीएम नहीं हो सकता है। क्लियर हो गया सभी लोगों को? कोई भी दो नंबर आप उठाकर देख लो, उनका एचसीएफ जो आएगा और उनका जो एलसीएम आएगा, उन दोनों को कंपेयर करके देखो। एचसीएफ हमेशा एलसीएम का फैक्टर ही आएगा, एचसीएफ से एलसीएम डिवाइड ही होगा हमेशा। ठीक है, ये आप लोगों में से कितने लोग कर सकते हैं? बढ़िया क्वेश्चन है, ट्राई करते हैं और देखते हैं क्या आंसर आता है इसका। मैं हिंदी में आपको समझा देता हूं। एक्स वाई जेड तीन रनर्स हैं जो रन रनिंग करना स्टार्ट करते हैं सेम पॉइंट से और एक ही डायरेक्शन में, एक ही दिशा में, एक सर्कल में, एक सर्कुलर स्टेडियम है, तो ये सब रनिंग करना स्टार्ट करते हैं। X Y Z same direction में सब जाते हैं, इसी डायरेक्शन में। तो आपको ये बताना है, यहां पर बोला है कि x जो है पूरा राउंड कर लेता है 308 सेकंड में, y नहीं x कर लेता है कितनी सेकंड में बताना दोस्तों, x दो सौ बावन सेकंड में पूरा राउंड कर लेता है।
ठीक है, x को लगते हैं दो सौ बावन सेकंड, y को लगते हैं 308 सेकंड और z को लगते हैं एक सौ अट्ठानवे सेकंड पूरा राउंड करने में। ठीक है, तो आपको ये बताना है कि वो कितने सेकंड के बाद वापस आकर स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलेंगे। ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट है, ये P पॉइंट जो है, तो उस पर तीनों एक साथ कब वापस आकर मिलेंगे। तो इसका फॉर्मूला होता है LCM of time taken in one round, time taken in one round. एक राउंड में इनका इनको जितना जितना टाइम लगता है उनका सबका एलसीएम निकाल लिया जाता है। तो एलसीएम ऑफ 252, 308 एंड 198। ठीक है, तो आपको ये बताना है, मिनट्स में बताना है, ऑप्शन मिनट्स में है। इन तीनों का आपको एलसीएम लेना पड़ेगा और आपका आंसर आ जाएगा। अब देखो एलसीएम लेने का तरीका क्या है, या तो आप इनका ऐसे की ऐसे एलसीएम लो दो सौ बावन, तीन सौ आठ और एक सौ अट्ठानवे, जो कि बड़ा होगा, थोड़ा सा फैक्टर करके करना पड़ेगा। इसके बजाय आप दूसरा काम कर सकते हो, आप इसको पहले ही मिनट में चेंज कर लो, क्योंकि पहले तो आप इनका एलसीएम लोगे, फिर आप उसको मिनट में चेंज करोगे 60 से डिवाइड करके। बात समझ में आ रही है सभी लोगों को? ठीक है, तो एलसीएम जो आएगा बड़ा आएगा बहुत, सत्ताईस सौ कुछ आएगा, और उसको फिर आप 60 से डिवाइड करके मिनट में चेंज करोगे, बड़ा हो जाएगा। इसकी बजाय मैं यहां पर इसको पहले ही मिनट में चेंज कर लेता हूं। एक्स को एक राउंड पूरा करने में कितना टाइम लगेगा, 60 से भाग दे दो, 60 सेकंड का एक मिनट होता है, तो 60 चौके 240, ये हो गया 4 मिनट और 12 सेकंड अलग से बच गई दोस्तों। तो 12 सेकंड को मैंने 12 बटा साठ लिख दिया, तो 4 से ही एक बटा पांच हो गया, ये हो गया इक्कीस बटा पांच मिनट, मिनट में बदल लिया। ऐसे ही y का जो टाइम है 308 सेकंड, तो 60 60 सेकंड की यहां पर 5 मिनट बन जाएगी और बचेगी 8 सेकंड। आठ बटा साठ को आप लिख सकते हो चार दूनी आठ, चार से पंद्रह बार, पंद्रह पंजे पिचहत्तर और दो सतहत्तर बटा पंद्रह, इतनी मिनट, ये y की मिनट हो गई एक राउंड को पूरा करने में। ठीक है, और z की मिनट भी आप ऐसे ही निकाल सकते हो दोस्तों। बताओ आप लोग z की मिनट कितनी आएगी, 198 सेकंड है, 60 से भाग लगाओगे तो 3 मिनट और अट्ठारह बटा साठ, छह से काटोगे तीन बटा दस आएगा, तो तैंतीस बटा दस मिनट आएगी, तैंतीस बटा दस मिनट, ये z का टाइम आएगा आपका। अब आप क्या करोगे, तीनों का एलसीएम ले लोगे, मिनट में हमने इनको चेंज कर लिया है, इक्कीस बटा पांच और सतहत्तर बटा पंद्रह और तैंतीस बटा दस, ये इनका क्या आ गया है, टाइम आ गया है एक राउंड को पूरा करने का।
अब हम इनका क्या ले लेंगे, एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम, तो एलसीएम का फॉर्मूला क्या होता है, फ्रैक्शंस का एलसीएम कैसे लेते हैं, ऊपर वालों का एलसीएम और नीचे वालों का एचसीएफ। तो ऊपर वाली संख्याएं क्या क्या है यहाँ पर, 21, 77 और 33, इनका हम एलसीएम ले लेंगे और नीचे वाली संख्याओं का एचसीएफ ले लेंगे। नीचे वाली संख्याएं क्या क्या है, 5, 15 और 10। तो ऊपर साफ साफ दिख रहा है 7 और 11 77 और यहाँ 11 तिया 33 है, ठीक है। तो 77 गुणा 3 एलसीएम आ जाएगा इनका 231, ठीक है। थोड़ा सा इजी है, आप करके देखोगे पता लग जाएगा 231। और एचसीएफ आएगा 5, 5 का भाग लगा दो, पांच चौके बीस, पांच छिका तीस, एक बट्टा पांच का मतलब होगा 12 सेकंड। तो 46 मिनट और 12 सेकंड आपका यहाँ पर आंसर आ जाएगा। 46 मिनट 12 सेकंड आपका यहाँ पर आंसर आ जाएगा जब आप 5 का भाग लगाओगे। 5 का भाग लगाओगे तो 46 से ही एक बटा पांच आ रहा है। एक बटा पांच का मतलब होगा 60 से गुणा कर दो, 12 सेकंड बनकर आ जाएगा ये। क्लियर है सबको? तो इसलिए 46 मिनट 12 सेकंड आपका यहाँ पर आंसर आ जाएगा। तो इसका सबसे बढ़िया तरीका ये रहता है कि आप सेकंड को पहले मिनट में चेंज करके फ्रैक्शन में बना लो, तो इजीली आपका उसका एलसीएम निकल कर आ जाएगा। अदरवाइज दो सौ बावन, तीन सौ आठ और एक सौ अट्ठानवे का बड़ा एलसीएम आएगा, ठीक है, और फिर उसको आपको लास्ट में फिर से 60 से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। कैसे भी कर सकते हो आप लोग। अब अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइएगा what is the LCM of this number, इस नंबर का एलसीएम क्या होगा? कितने लोग बता सकते हैं यहां पर इसका answer, what is the LCM of this number. तो एलसीएम के लिए हमारा मेथड क्या होता है, ऊपर वालों का एलसीएम पांच चौके बीस, नीचे वालों का एचसीएफ तीन, बीस बटा तीन आपका यहाँ पर आंसर आ जाएगा। बताया था ना अभी आपको, वही तरीका यहाँ पर मैंने लगाया है। बताओ सभी लोगों को बात समझ में आ रही है, अच्छे से क्लियर है? अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, आप लोग ट्राई करेंगे और जल्दी जल्दी बता देंगे मुझे। तो देखिए यहां पर लिखा हुआ क्या है, <clears throat> यहां पर साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों, n is divided by 17, ठीक है, n 17 से डिवाइड होता है तो क्वोशेंट 182 आता है।
एन को 17 से डिवाइड करने पर 182 आता है। और जो रिमाइंडर है दोस्तों, रिमाइंडर और क्वोशेंट का अंतर है 175, ठीक है। तो क्वोशेंट है आपका 182 और रिमाइंडर इससे इसका अंतर है 175, तो रिमाइंडर की वैल्यू यहां पर आपकी 7 आ जाती है। तो हमको पता है हम एन को कैसे लिख सकते हैं, डिविडेंड जो भाज्य होता है उसका फॉर्मूला होता है डिवाइजर भाजक गुणा क्वोशेंट भागफल प्लस रिमाइंडर, रिमाइंडर शेषफल, ये होता है एन का फॉर्मूला। तो यहां से आपकी एन की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। एन की वैल्यू क्या आएगी बताइए जरा जल्दी से। सत्रह दूनी चौंतीस का चार ऊपर तीन, तीन हजार चौरानवे प्लस सात, आंसर आ जाएगा आपका इकतीस सौ एक। इसका मतलब आपका वो नंबर जो है वो क्या है, 3101 के बराबर है। Is it clear? क्या सबको समझ में आ गया है? कोई दिक्कत, कोई परेशानी किसी को भी? आगे चलें फिर। ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, ट्राई कर लीजिए, बताइए जल्दी जल्दी से क्या आंसर होगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, सेम ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं CDS में। तो यहां पर root seventy five is a rational number, ये तो बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि रूट सेवेंटी फाइव का मतलब क्या हुआ, पच्चीस गुणा तीन पांच रूट तीन, तो रूट में जो जिसका रूट नहीं हटाया जा सकता वो इरेशनल नंबर होता है, मतलब अपरिमेय संख्या होती है ना कि परिमेय। तो पहला गलत हो गया आपका। दूसरा है कि कम से कम एक पॉजिटिव इंटीजर x ऐसा होना चाहिए जिसके लिए माइनस चार एक्स बटा पांच छोटा हो जाए माइनस सात बटा आठ से। इसको चेक करने के लिए आप पांच से चार को डिवाइड कर दो, माइनस का पॉइंट आठ एक्स हो गया और ये हो गया माइनस का पॉइंट कितना हो गया, एट सेवन फाइव हो गया। अब यहां पर हमको अच्छे से पता है कि माइनस का पॉइंट एट सेवन फाइव संख्या में तो बड़ा है लेकिन इसके साथ माइनस लग रहा है, ठीक है, लेकिन माइनस लगने के कारण ये क्या हो गया, ये इससे क्या हो गया बड़ा, ये छोटा हो गया, पॉइंट आठ जो है यहां पर इसका इससे बड़ा हो गया, ठीक है। तो अब यहां पर ये पूछ रहा है कि कम से कम कोई एक पॉजिटिव इंटीजर ऐसा होगा कि जिसके लिए ये हमेशा ये छोटा निकल कर आ जाए, कम से कम कोई एक ऐसा पॉजिटिव इंटीजर होगा। ये आप लोगों को यहां पर चेक करके बताना है। आपको ये तो पता होना चाहिए कि माइनस का पॉइंट आठ जो है वो छोटा होता है किससे, मतलब बड़ा होता है किससे, माइनस का पॉइंट एट सेवन फाइव से। ठीक है, ये सब लोगों को अच्छे से पता है, क्योंकि जब आप नंबर लाइन पर जाओगे दोस्तों तो माइनस के जब नंबर आप यहां पर बनाकर देखोगे तो माइनस में जो पॉइंट एट आएगा यहां पर, वो यहां पर ऐसे आएगा, ठीक है, और फिर यहां पर आएगा माइनस का पॉइंट एट सेवन फाइव। इसलिए आप लोग यहां पर कह सकते हो कि यहां पर जो सेकंड वाला स्टेटमेंट है इसको हम <coughs> सही बना सकते हैं दोस्तों, सही बिल्कुल बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे? अगर अगर मैं यहां पर x की वैल्यू वन पुट करूं, सही बनाने की कोशिश करते हैं, जो भी होगा हमको यहां से पता लग जाएगा। अगर मैं x की वैल्यू वन पुट करूं या जीरो पुट करूं, ठीक है, तो x की वैल्यू वन पुट की मैंने तो ये पॉइंट एट हो जाएगा, ये तो छोटा रहेगा इससे, तो ये तो बात गलत हो जाएगी। बड़ा बनाना है हमको, क्योंकि माइनस का पॉइंट एट तो बड़ा होता है किससे, माइनस पॉइंट एट सेवन फाइव से बड़ा होता है दोस्तों। तो वन पुट करने पर तो माइनस पॉइंट एट ही आ रहा है, ठीक है, जो कि छोटा आ रहा है। अगर मैं यहां पर x बराबर दो पुट कर दूं दोस्तों तो ये हो जाएगा 1.6, माइनस का 1.6, और ये छोटा हो जाएगा माइनस का 0.875 से, क्योंकि माइनस में बड़ी संख्या छोटी होती है, तो ये सेटिस्फाई कर गया। तो हमको कोई ना कोई पॉजिटिव इंटीजर ऐसा मिल जाएगा जिस पर ये इनइक्वालिटी सेटिस्फाई हो जाएगी। इसलिए ये बात बिल्कुल सही कह रहा है, सेकंड वाले स्टेटमेंट सही है यहां पर, क्योंकि x बराबर दो जब हमने लगाकर देखा तो ये इधर वाली वैल्यू छोटी आ गई इधर वाली वैल्यू से, इसलिए सही कह रहा था ये बात, ठीक है। बस इतना सा आपको यहां पर चेक करना था, वैल्यू लगाकर आपको इसको चेक करना था। तीसरा जो स्टेटमेंट आपका यहां पर है वो ये है, x minus two x is less than one for all real values of x। तो x minus two x का मतलब क्या हुआ? अगर मैं यहां पर ये कह रहा है ये हमेशा छोटा होगा वन से for all real values of x, तो मैं अगर यहां पर कोई ऐसी वैल्यू लगाकर देखूं जो वन से बड़ी वैल्यू मुझे यहां पर दे दे, ठीक है, तो ये बात गलत हो जाएगी। जैसे मैं x बराबर यहां पर लगाकर देखता हूं दोस्तों पांच, या पांच बटा दो, पांच बटा दो लगाकर देखता हूं तो यहां पर ये बनकर आएगा पांच बटा दो माइनस दो गुणा पांच बटा दो, ठीक है। इससे ये मेरा निकल कर आएगा लेस देन वन, क्योंकि पांच बटा दो कितना होता है साढ़े तीन, साढ़े तीन में से पांच गया तो ये मेरा जो है माइनस का आएगा, मतलब वन से तो हमेशा छोटा ही निकल कर आएगा। ये बात बिल्कुल सही है, वन से हमेशा छोटा ही आएगा। अब, अब अगर मैं कोई और वैल्यू यहां पर लगाकर देखूं, जैसे नेगेटिव वैल्यू लगाकर देखूं, तो फिर मुझे यहां पर कुछ ऐसा मिल जाएगा। मतलब ऐसे आपको चेक करना बता रहा हूं मैं कि कैसे चेक किया जाता है इन क्वेश्चन को। आप कोई भी रियल वैल्यू लगाकर देखोगे, जीरो लगाकर देखोगे, आपने पॉजिटिव वैल्यू लगाई पांच, लेकिन पॉजिटिव वैल्यू के लिए तो ये लेस देन वन ही आ रहा है आपका, ठीक है। ये बात तो सही कह रहा है, तीसरा स्टेटमेंट सही मिल रहा है हमको, ठीक है, लेकिन अभी कंफर्म नहीं है क्योंकि एक नेगेटिव वैल्यू भी लगाकर देखते हैं। तो पांच लगा, पांच बटा दो या पांच कुछ भी लगाकर आपने देखा तो ये तो सही मिल रहा है हमको। अब मैं x की वैल्यू नेगेटिव लगाकर देखता हूं दोस्तों, जैसे मैंने लगाया x बराबर माइनस पांच, तो माइनस पांच और प्लस दस, इसकी वैल्यू जो होगी आपकी वो पांच के बराबर आएगी, लेकिन वो वन से छोटी तो नहीं है, ये तो गलत हो गया। इसका मतलब ये तीसरा स्टेटमेंट जो है वो हमेशा सही नहीं होगा, it is not always correct, ऐसा कहना हमेशा सही नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि पॉजिटिव वैल्यू पर तो सेटिस्फाई कर गया लेकिन नेगेटिव वैल्यू पर ये सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। Is it clear? क्या सबको समझ में आ गया है? लेकिन चौथा वाला स्टेटमेंट यहां पर बिल्कुल सही है, क्योंकि point two three two three two three four point two three ये जो है आपको आपका पूरा रैशनल नंबर है, क्योंकि यहाँ पर पैटर्न बन रहा है, रिपीट हो रहा है, two three two three two three जो है बार बार रिपीट हो रहा है दोस्तों, इसलिए ये बिल्कुल सही है। तो आंसर यहाँ पर आ जाएगा टू एंड फोर, ये रैशनल नंबर है। चलिए आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट ये रहा आपके सामने, यहां पर बोला गया है कि सिक्स की पावर ट्वेंटी थ्री, सेवेंटी फाइव की पावर नाइन और वन जीरो फाइव की power two. What is the largest value of n? इसको ये हमेशा टेन की पावर एन से डिविजिबल है, तो टेन की कितनी हाईएस्ट पावर से डिविजिबल होगा ये बताना है दोस्तों। टेन बनाने का तरीका होता है दो गुणा पांच। तो जब भी आपको टेन बनाना होता है तो आपको दो और पांच के पेयर्स देखने पड़ते हैं, कितने पेयर बन रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर आप लोग देख सकते हो कि यहां पर छह जो है इसको मैं लिख सकता हूं दो की पावर तेईस और तीन की भी पावर में तेईस। पिचहत्तर को मैं लिख सकता हूं पच्चीस गुणा तीन, मतलब पांच की पावर दो गुणा तीन की पावर नौ। और एक सौ पांच को मैं लिख सकता हूं इक्कीस गुणा पांच की पावर दो। तो यहां पर दो की पावर तेईस बन रहा है, तीन की पावर तेईस बन रहा है, ट्वेंटी थ्री, पांच की पावर अट्ठारह बन रही है, तीन की पावर नौ बन रही है, इक्कीस की पावर दो और पांच की पावर दो। तो दो की पावर तो यहाँ पर ट्वेंटी थ्री निकल कर आ रही है और पांच की पा, टोटल पावर यहाँ पर ट्वेंटी बनकर आ रही है। तो यहाँ पर दो और पांच के केवल कितने पेयर बनेंगे, ट्वेंटी पेयर्स बनेंगे, क्योंकि यहाँ पर पांच की पावर कम है। तो जिस जिसकी पावर कम होगी उतने ही पेयर बनते हैं। तो कई बार लोग जल्दबाजी में केवल पांच का ही चेक करके कर देते हैं, कई बार हो सकता है दो की पावर भी कम हो उसमें, ठीक है। तो दोनों को चेक कर लेना बेटर होता है ऐसे क्वेश्चन में। तो पांच की पावर यहाँ पर बीस है, तो इसका मतलब यहाँ पर टोटल बीस जोड़े बनेंगे दोस्तों, बीस पेयर्स बनेंगे दो और पांच के, मतलब दस टोटल कितनी बार होगा यहाँ पर, बीस बार होगा, क्योंकि दो और पांच के जितने जोड़े बनेंगे उतनी ही बार यहाँ पर दस होगा, क्योंकि दस बनाने के लिए दो और पांच ही चाहिए। तो एन की हाईएस्ट वैल्यू होगी ट्वेंटी, टेन की मैक्सिमम पावर ट्वेंटी हो सकती है यहाँ पर, टेन टोटल ट्वेंटी टाइम्स यहाँ पर हो सकता है। सैटरडे वार्ता होती है बारह बजे हमारी हर सैटरडे को, इस बार भी चौबीस जून को आपकी सैटरडे वार्ता होगी, आप लोग जरूर से ज्वाइन किया करें हर बार, ठीक है, ताकि आप लोगों को जो भी क्वेश्चन पूछना है, गाइडेंस चाहिए, वो आप लोगों को हम वहां पर बता सकें। यूनिट डिजिट बतानी है दोस्तों इस नंबर की, कितने लोग बता सकते हैं? थ्री की पावर 98 माइनस थ्री की पावर 89। हम सबको अच्छे से पता है कि इसमें 98 पावर है। यूनिट डिजिट निकालने का तरीका होता है चार से डिवाइड करना, पावर को चार से डिवाइड करना। तो चार से जब डिवाइड करोगे, चार दूनी आठ, चार चौके सोलह, चौबीस बार डिवाइड हुआ, रिमाइंडर कितना बचा दो। इस दो को हम तीन की पावर में लगा देंगे तो इसकी यूनिट डिजिट आएगी नाइन। ऐसे ही थ्री की पावर एटी नाइन की जब आप निकालोगे तो एटी नाइन को जब आप फोर से डिवाइड करोगे तो चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, रिमाइंडर बचेगा वन। तो वन को आप थ्री की पावर में लगाओगे तो यूनिट डिजिट थ्री आएगी दोस्तों। तो इधर यूनिट डिजिट नाइन आ रही है, इधर थ्री आ रही है, दोनों का डिफरेंस कितना हो रहा है सिक्स। तो यही आपका आंसर आ जाएगा। पहले वाले नंबर की यूनिट डिजिट नाइन थी और दूसरे की थ्री आई है, नाइन और थ्री का डिफरेंस सिक्स, तो इनके डिफरेंस की जो यूनिट डिजिट होगी वो सिक्स होगी। यही तो पूछा गया है यहाँ पर कि इनकी डिफरेंस में यूनिट डिजिट कितने के बराबर होगी।
ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा कि CDS का जो अपना बैच चल रहा है वो आपका ऐप पर चल रहा है, Embibe ऐप पर। बिल्कुल फ्री बैच है, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। डेली क्लास होती है, तीन बजे मेरी Maths की क्लास होती है उसमें, और बाकी टाइमिंग अदर फैकल्टीज का वहां पर आप लोग देखकर चेक कर सकते हैं। Embibe ऐप को आप लोग डाउनलोड कर लीजिए ताकि सारी लाइव क्लासेज आपको यहाँ पर मिल जाए, और इसके अलावा सारे जो फीचर्स हैं वहाँ पर लर्निंग वीडियो से लेके प्रैक्टिस टेस्ट सब कुछ आपको वहाँ पर मिल जाते हैं। ठीक है, और Telegram Channel आप लोग ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको टेलीग्राम पर जो है सारी पीडीएफ मिलती रहे। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सैटरडे वार्ता के लिए आप लोग ज्वाइन कीजिए, सैटरडे को बारह बजे, हर सैटरडे वहां पर आपको हम से जो भी पूछना होता है वो आप लोग पूछ सकते हैं। Thank you so much joining for joining guys. सभी लोग लाइक और शेयर जरूर कर देना सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में। बाय बाय, जय हिंद।
Keep imbibing. We believe in you.